दोस्तों आप यहाँ पर जो ये देख रहे हैं ये बोरी का पैकेट है। तो इस बोरी के पैकेट में क्या है वो तो मैं आपको इसे खोलकर दिखाऊंगा ही। तो देखिए यहाँ पर एक बोरी का पैकेट है और ये दूसरा बोरी का पैकेट है। ये तीन KG का बोरी का पैकेट है और ये वाला भी तीन KG का ही बोरी का पैकेट है। तो इसके अंदर क्या है, तो चलिए मैं आपको इस बोरी का पैकेट खोलकर दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या है। तो देखिए सबसे पहले मैं इस बोरी को खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या है। दोस्तों आप जो ये दोनों बोरी का पैकेट देख रहे हैं, इसे मैंने जब ऑर्डर किया तो ऑर्डर करने के एक सप्ताह के अंदर ही ये दोनों बोरी का पैकेट मेरे घर तक पहुंच गया। देखिए ये बोरी खुल चुका है। अब इसके अंदर देखिए इस तरह का पैकेट भरा हुआ है। तो इस पैकेट में क्या भरा हुआ है ये भी मैं आपको खोलकर दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए मैं ये सारा पैकेट को पहले बाहर निकाल लेता हूँ। इस तरह से सारे पैकेट को निकालने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए इसके अंदर ये दो विजिटिंग कार्ड मिला है, जहाँ से मैं इसे मंगाया हूँ ना उसका सारा एड्रेस वगैरह सारा कुछ दिया हुआ है, मोबाइल नंबर वगैरह सब इसमें दिया हुआ है उनका। अब मैं और इसके अंदर पैकेट उससे निकाल लेता हूँ। एक और विजिटिंग कार्ड है, तीन विजिटिंग कार्ड दिया गया है और ये सारा पैकेट इसके अंदर इस तरह से भर कर दिया गया है। देखिए बोरी खाली हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, ये सारे पैकेट को पहले एक साइड कर लेता हूँ। इधर ये सारा पैकेट देखिए इस तरह का है, तो इसे मैं साइड कर लेता हूँ। और ये वाला जो बोरी है, दूसरा बोरी, इसे मैं आपको खोल कर दिखाता हूँ कि इसमें क्या है। देखिए मैंने दूसरे बोरी को भी खोल दिया और इसमें भी देखिए इसी प्रकार का पैकेट बना हुआ है। देखिए तो इन सभी पैकेट को भी मैं बाहर निकाल लेता हूँ पहले। तो देखिए ये सारा पैकेट को मैं बाहर निकालता हूँ। इसमें भी देखिए तीन विजिटिंग कार्ड दिया हुआ है और ये सारा पैकेट को मैं बाहर निकालता हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा कि इस पैकेट में है क्या, आखिर इसमें इसके अंदर है क्या। तो इसे मैं पूरी तरह से बाहर निकाल लेता हूँ। देखिए ये बोरी भी खाली हो चुका है। ये वाला पैकेट इधर वाले बोरी का था तो मैं इसे इधर रख देता हूँ। अब आप देखिए जैसे इस पैकेट पर लिखा हुआ है, देखिए ग्यारह पच्चीस, इसी तरह से सभी में कुछ न कुछ लिखा हुआ। देखिए इसमें लिखा हुआ है बारह पच्चीस, इसमें लिखा हुआ है दस पच्चीस, इसमें देखते हैं इसमें लिखा हुआ है दस अट्ठाईस, इसमें देखिए लिखा हुआ है टॉप कैप, इसमें क्या है वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। और इसमें देखिए लिखा हुआ है आठ पच्चीस, इसमें लिखा हुआ है बारह अट्ठाईस, इसमें लिखा हुआ है नौ पच्चीस, इसमें लिखा हुआ है नौ अट्ठाईस, इसमें देखिए ग्यारह अट्ठाईस लिखा हुआ है, इसमें देखिए आठ अट्ठाईस लिखा हुआ है। तो इधर वाले में देखिए जो लिखा हुआ था मैंने आपको दिखा दिया इधर वाले में। अब इसमें दिखाता हूँ क्या लिखा हुआ है। इसमें दस अट्ठाईस लिखा हुआ है। अब इसमें देखते हैं, देखिए इसमें बारह अट्ठाईस लिखा हुआ है। ये देखिए टॉप कैप है, तो इसे मैं खोलकर आपको दिखाऊंगा ही, तो मैं बाद में दिखाऊंगा। तो देखिए यहाँ पर दस पच्चीस लिखा हुआ है, इसमें देखिए ग्यारह पच्चीस लिखा हुआ है, इसमें देखिए आठ अट्ठाईस लिखा हुआ है, इसमें देखिए नौ अट्ठाईस लिखा हुआ है, इसमें देखिए आठ पच्चीस लिखा हुआ है, इसमें देखिए नौ पच्चीस लिखा हुआ है, इसमें देखिए बारह पच्चीस लिखा हुआ है और इसमें ग्यारह अट्ठाईस लिखा हुआ है। तो इसमें यही सब लिखा हुआ है। अब मैं आपको इस पैकेट को खोलकर दिखाता हूँ। इसमें ग्यारह पच्चीस लिखा हुआ है, तो ये ग्यारह पच्चीस जो है कि इसमें जो सामान है उसका नंबर है। तो मैं इस ग्यारह पच्चीस वाले नंबर का जो ये पैकेट है इसे मैं खोलकर दिखाता हूँ कि इसमें क्या है। इसमें जो सामान है ना वो ग्यारह पच्चीस नंबर साइज का सामान है। तो वो कौन सा सामान है तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर क्या है। तो देखिए इसके अंदर जो ये सामान है ना, ये Ceiling Fan का cutting pvc paper है। देखिए इस तरह का Cutting paper जो ceiling fan का pvc paper आता है ना वो वाला है, जो मुड़ा हुआ भी है। तो इसे आपको काट छाट करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, इसका साइज होता है वही साइज़ का नंबर मैं आपको ग्यारह पच्चीस नंबर इसमें दिखा रहा था। इसी तरह से ये सारा पैकेट है जिसमें ये नंबर लिखा हुआ है कि ये क्या-क्या साइज़ का है। अब आप यहाँ पर देखिए इसमें नौ पच्चीस लिखा हुआ है, तो इसमें जो cutting pvc paper है ना उसका साइज़ है नौ पच्चीस। तो इसे भी मैं आपको खोल कर दिखा देता हूँ। दोस्तों गरवारे कंपनी का जो pvc paper होता है ना वो सबसे बेस्ट pvc paper होता है। तो आप जो ये paper देख रहे हैं ये pvc cutting paper, ये जो है गरवारे कंपनी का ही pvc cutting paper है। ये paper मैं Ceiling Fan Winding करने के लिए मंगवाया हूँ क्योंकि ये जो paper है ना सबसे बेस्ट paper में गिनती आता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये जो टॉप कैप है इसमें किस तरह का paper है वो भी आप देख लीजिए। देखिए इसमें जो paper है ना वो Ceiling Fan में जब Coil Winding करते हैं उसके ऊपर से जब लगाते हैं ना कॉयल के ऊपर, तो इस तरह का paper लगाना पड़ता है। ये देखिए इसे टॉप कैप कहते हैं। ये जो paper है ना ये सीधा है, कहीं से मुड़ा हुआ नहीं है, बिल्कुल सीधा cutting है। ये पंखे का कॉयल जब वाइंडिंग कर लेते हैं तो उसके ऊपर से देखिए इस तरह से इसके अंदर डाल दिया जाता है, तो इसे टॉप कैप कहते हैं। तो ये देखिए इस तरह का है।
यहाँ पर जो ये नंबर लिखा हुआ है ये बताता है कि paper का साइज छोटा है बड़ा है, उस हिसाब से ये नंबर लिखा हुआ रहता है। इसी तरह से आप इधर देखिए नौ अट्ठाईस, दस अट्ठाईस, आठ पच्चीस। तो देखिए मैं इस आठ पच्चीस को खोल कर दिखाता हूँ कि इसका जो paper का cutting साइज़ है वो क्या है। तो देखिए इसका paper का जो cutting साइज़ है ये है, ये जो pvc paper का cutting साइज़ देखिए ये है। दोस्तों ये paper कैसे KG मैंने ख़रीदा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें जो टॉप कैप मिला है इधर वाले में, इसे भी मैं आपको खोल कर दिखाता हूँ कि इसमें जो टॉप कैप है वो कैसा है। तो देखिए इसमें जो टॉप कैप है वो इस तरह का है, जैसे पहले वाला आपने टॉप कैप देखा है सेम उसी तरह का है, सीधा है। इसे भी आपको इसी तरह से दबाकर ऊपर की तरफ कॉइल में लगा दिया जाता है। तो यही है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये मुझे कैसे KG मिला है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक पैकेट का जो ये paper है pvc paper, इसे मैं निकाल लेता हूँ इस तरह से। अब आपको सब समझ में आएगा। देखिए इतना paper एक पैकेट में आता है, ठीक है। तो ये कैसे KG मिलता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए ये जो paper आप देख रहे हैं ना, ये आपको तीन सौ पचास रुपये KG मिलेगा, आपके घर तक पहुंचा दिया जाएगा तीन सौ पचास रुपये में एक KG. तो ये इनका देखिए पूरा एड्रेस है जहां से मैं मंगवाया हूं, आपको मैं दिखाता हूं अच्छी तरह से, देख लीजिए। और यहां पर देखिए यही है जहां से मैं ऑर्डर देकर ये जो pvc paper मंगवाया हूं fan Winding के लिए। तो आप यहां से मंगवा सकते हैं। देखिए मैं आपको डिस्प्ले पे जो ये नंबर चल रहा है ना, उस नंबर पे ही आप कांटेक्ट कीजिएगा। दोस्तों आप जो ये pvc paper देख रहे हैं, ये जो cutting वाला pvc paper है, इसका क्वालिटी इतना बेस्ट है ना कि ये तो जल्दी झड़ता ही नहीं है, टूटता ही नहीं है। जब आप इसे पंखे में लगाएंगे ना, उसके बाद कई कई सालों तक आपका पंखा भले जल जाए लेकिन ये paper नहीं झड़ने वाला है। इसका क्वालिटी इतना बेस्ट होता है। दोस्तों अगर आप pvc paper के लिए ऑर्डर करते हैं और आप चाहते हैं कि एक ही साइज़ का paper आप एक KG मंगवाएं, या फिर आप चाहते हैं कि नहीं मिक्स साइज़ का, मतलब अलग-अलग साइज़ का एक KG paper मंगवाएं, तो उसके लिए आपको ऐसा नहीं है कि आपसे जो है कि अलग एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। आपको साढ़े तीन सौ रुपये एक KG का पड़ेगा और आपके घर तक पहुंचा दिया जाएगा। साइज़ कोई भी हो, जैसा साइज़ आप चाहें वैसा साइज़ का ऑर्डर कर सकते हैं। एक ही साइज़ का ऑर्डर कर सकते हैं या फिर मिक्स साइज़ का भी ऑर्डर कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। आपको घर पहुंचाकर साढ़े तीन सौ रुपये एक KG का पड़ेगा।
तो दोस्तों अगर आपको ये Cutting Paper मंगवाना हो तो डिस्प्ले के ऊपर जो नंबर चल रहा है इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके आप जो है कि अपने लिए ये Cutting Paper का ऑर्डर कर सकते हैं।